नमस्कार, STMD Media Network में आपका श्वागत है, आप देख रहे हैं कठिहार Top News, मैं हूँ आमेर कठिहार जिला में अब तक 83,000 से ज़्यादा प्रवासी बंधूबन आ चुके हैं, अभी 648 स्कैम संचालित हैं और इन में 40,000 से उपर लोग आवासे थे वर्तमान में हम लोग ने House to House सर्वे प्रारम करा दिया है, कुल 632 टीम्स का गठन किया गया है, जो कि प्रतेग घर में जाके सभी लोगों की जाच करेंगे, स्वास दक्षणों की जाच करेंगे अगर कोई ऐसे भी व्यक्ति प्रकाश में आते हैं, जो कि अनोफिशली या अपने सादनों से प्रविश कर गए हों और हम लोग के वारंटीन के इन में नहीं आ सके हों, तो उनकी भी हम लोग जाच करेंगे, उनकी भी स्वास दक्षण हम लोग देखेंगे और उनको भी ल नेगिटीव टेस्ट हो गए इन मेंसे यानि मूल रूप से जो 111 पॉसिट टेस्त उनका रिपीत टेस्ट जब करायागया है तो 44 लोग नेगिटीव टेस्ट होके आ गया तो इस प्रकार से अब अब एक्तिव केसि की शंख्या हम लोग की घटके 87 हो गए हैए, सैम्पल्स क से और भी बढ़ा कि हम लोग टेस्स लेंगे तो मैं पुनह यह कहना चाहूंगा कि बिल्कुल भी पैनिक करने के आवशकता नहीं है अभी जितने भी टेस्ट हम लोग के पॉजिटिव आए हैं यह सारे वही प्रवासी बंदू हैं जो कि क्वारंटीन कैंप्स में ते और इसल लिए यह ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि हम लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें लॉकडाउन का क्या सुरूप होगा किस प्रकार से एक्स्टेंड होगा नहीं होगा यह तो आने वाला समय बता देगा लेकिन उसका जो भी सुरूप हो हम लोगों को ध्यान यह आप्त कर सके बहुत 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 अन्यों